बारत गौराव अचारे श्री पुलक सागर जी गुरुदेव के प्रवचन और लेटिस्ट धार्मित भजन वे कारेकरम निशूलक देखने वे सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल जीन चरण मीडिया को आज ही सब्सक्राइब करें और सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन पर क्लिक जरूर करें मुश्कले जीवन में तमाम आएंगी मुश्कले जीवन में तमाम आएंगी मा की दूआ ले ले तेरे बहुत काम आएगी जिन्दगी तीन पड़ावों से गुजरती है बच्पन से होकर जीवन गुजरता है जवानी से होकर जीवन गुजरता है बढ़ापे से होकर जीवन गुजरता है बच्पन भी आता है जवानी भी आती है बढ़ापा भी आता है बढ़ापे के बाद क्या आता है कुछ नहीं आता बुजर्गो ज्यादा इंतिजार मत करो बुजा बुड़ापे के वाद तो आता कुछ नहीं है जो भी है वो जाता ही जाता है इंकमिंग बंध हो जाती है आउट गोइंग चालू रहती है बुड़ापे रहती है बच्पन आएगा जवानी आएगी बुड़ापा आएगा माना हो तो बच्पन बिगड़ जाएगा महात्माना हो तो जवानी बिगड़ जाएगी और परमात्माना हो तो बुड़ापा तुम्हारा बिगड़ जाएगा ध्यामेरों के बच्पन को सम्हालने के लिए मा की जरूत है जवानी को सम्हालने के लिए महात्मा की जरूत है और बुढ़ापे को समानने के लिए परमात्मा की जरुवत हुआ करती है इसलिए बारामती वालों मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि बच्पन में मा का अशिरवाद ले लेना जवानी में महात्मा का अशिरवाद ले लेना और बुढ़ा पे में परमात्मा का अर्शिरवाद प्राप्त करना एक बात ध्यान रखना परमात्मा महात्मा और मा मा के बिना ना परमात्मा है ना महात्मा है क्योंकि महात्मा के अंतिम अक्षर भी मा है और परमात्मा का अंतिम अक्षर भी मा हुआ करता है मैं तो आप से कहता हूँ यदि जीवन से इन तीन लोगों को निकाल दिया जाए मा महात्मा और परमात्मा को निकाल दिया जाए तो बताओ फिर जिन्दगी जीने लायक क्या बचेगी जीवन में कुछ भी मिलने वाला तीन चीजें बहुत मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मा समुन्दर से पूछा की मा क्या होती है मेरा मुंबई में चातुर मा सुआ समुन्दर से पूछा की मा क्या होती है समुन्दर ने कहा मेरे सीने में तो मेरे धीतर तो रत्न है जबहरात है लेकिन मैं मा को प्रणाम करता हूँ क्योंकि मा बो होती है जो वलाद के तमाम राज अपने सीने में छिपा करके जिया करती है वो दुनिया में मा हुआ करती है मैंने दुआओं से पूछा की मा क्या होती है बोले मा भो होती है जो गुनाहगार बच्चों को भी सजा से बचा दिया करती है वो दुनिया में मा हुआ करती है है वो दुनिया में मा हुआ करती है मैंने ईश्वर से पूछा कि मा क्या होती है तो ईश्वर में कहा जो मुझे भी अपनी गोद में खिला लेती है दुनिया में वो मा हुआ जो भगवान को भी गोद में आ गया हो ध्यान रखे चाहे तीठंकर पुरुसों चाहे आउतार पुरुसों चाहे नारायन हो चाहे प्रती नारायन हो इस धर्ती पर भगवान को भी आने से पहले मा की कोख में नो महिने गुजारना जरूरी हो जाया करता है ध्यान रखे भगमान भी मा के बिना धर्ती पर कोई नहीं होता है मा का प्यार वरा अनूठा प्यार है मा के प्यार से बड़ा दुनिया में कोई प्यार नहीं होता है मा मारती है मा डाटती है मा फटकारती है मा गाल में चाटा भी मारती है लेकिन मैं तो कहता हूँ पुलक सागर कि अभागे हैं वो गाल जिस पर मा के चाटे ना पड़े हो ध्यान रखिये अभागा है दुरुभाग के है उसका भागे ही नहें बोलो जिसके गाल पर मा के चाटो की चपतना लगी हो किस काम कवई जीवन है जिसे मा की डाटना पड़ी हो अरे मा की डाट यार मा का चाटा संत के आसिरवाद से भी बड़ा हुआ करता है मेरे भाई भगवान के आसिरवाद से भी बड़ा होता है सुभाग के साली है जिने मा मारती है पीटती है मा का प्यार वरा अनूठा प्यार है यूँ तो मा बच्चे के दर्द को शहन नहीं कर सकती है यूँ तो बच्चे को चोट लग जाए तो मा का दिल रोने लगता है यू तो बच्चे को चोट लग जाए तो मा की आखों में आसू लग ये मा का प्यार है चोट बच्चे को लगती है दर्द मा के सीने में हुआ करता है ये मा का प्यार देखो एक पत्थर की चोट लगी तो मा दुखी हो जाएगे मा का दिल रोने लगेगा लेकिन जब वही चोट ठीक कराने के लिए ये वो मा है जो इंजेक्शन भी लगवा दिया करती है बच्चा मना करता है नहीं लगवाँगा मा जवर दस्ती हाथ पकड़ती है उसको इंजेक्शन लगवा देती है एक बात ध्यान रखना चोट लगने पर दर्द होना ये भी मा का प्यार है और दर्द मिटाने को इंजेक्शन लगवाना ये भी मा का प्यार हुआ बड़े अनूठे प्यार है नहलाएगी धुलाएगी सरीर का मेल निकालेगी मा सरीर से मेल हटाना ये भी मा का प्यार है और नहलाने धुलाने के बाद एक काजल का मेल माथे पर लगा देना ये भी मा का अभी तो नहला रही थी अब नहलाने के बाद काला काजल का टीका और लगा दिया करती है ये मा का प्यार है एक बच्चा मेरे पास आया बोले महराज मेरी मम्मी बहुत खराब है तो मेंने का क्या करूँ बोले आप कुछ बताओ मेंने का मम्मी बदल ले तो महराज मम्मी किसे बदल सकता हूँ मम्मी तो वो ही रहेगी तो मेंने का मम्मी नहीं बदल सकता तो अपना सुभाव बदल ले दो में से एक तो बदलना ही पड़ेगा अपनी सोच बदल ले, अपनी थिंकिंग बदल ले अपने विचार बदल ले बुले हाँ ये तो बदल सकता हूँ लेकिन मम्मी तो बदली नहीं जा सकती है ध्यान रखिये मानिवार मा तो मा होती है मेंने का क्यों है तरी मम्मी खराब बुले देखो ना माराज जब रात को मुझे नींद नहीं आती है तो मम्मी कहती सोजा सोजा, सोजा टीवी बंद कर देती है लाइट बंद कर देती है बेटा तू सोजा, बेटा सोजा और जब मुझे सुबह सुबह अच्छी नींद आती है तो मम्मी कहती है उठ जा बेटा उठ जा अभी तक नहीं उठा जल्ली उठ जब नींद नहीं आती तब सुलाती है और जब नींद आती है तब मुझे उठा दिया करती है मैंने का बेटा तरी मम्मी बहुत अच्छी है ध्यान रखना अच्छी मम्मी वही होती है जो समय पो कहे बेटे को सोजा और समय से कहे बेटे को उठ जा सुलाना भी मा का प्यार है और सुबह सुबह नीन से उठाना भी मा का मा के प्यार से बड़ा क्या है इस धर्थी बार